नमस्कार दोस्तों, वेलकॉम तू माय चैनल, आज हम देखेंगे वाटीज इंजीनियरिंग। मतलब इंजीनियरिंग क्या है। इंजीनियरिंग is the creative application of scientific principles to design or develop structures, machines, apparatus and manufacturing processes. मतलब अगर सिंपल वे में कहा जाएगा तो इंजिनियरिंग इस तो एप्लिकेशन आफ दी साइंस तू क्रियेट एनी डिजाइन और डिवलोप एनी स्ट्रक्चर और मेनफेक्ट्चर एनी मशीन और अपरेटर्स और एनी प्रोसस इंजिनियरिंग की शुवात हमारा दिन के शुरुआत से हो जाती है जैसे कि हम सुबा उठते हैं तो हमरा फर्स्ट आलराम बजता है अलराम बजने के दिविए इंजिनियरिंग है जिसमें कुछ इंजिनियर्स ने टाइम का कुछ सेटिंग करकी एक ऐसाई क्यूपमेट बना है जो पर्टिकुलर टाइम पर अलर्ट रिंग बजाना स्टार्ट करते था है उसके बाद अगर बात किया जाए तो हमारा जो डेली हाईजिनिक प्रोड़क्ट से जिसको हम यूज करते हैं लाइक सोप, हैंड वाश, फेस वाश इसमें भी एक टैक्वाइं इंजिनियर्स हैं इस इस पर्टिकुलर प्रोड़क्ट किया जाता है इसमें केमिकल इंजिनियर्स की रोल पर्फॉम करता है उसके बाद जो भी हम रोड के ऊपर ट्रांसपोर्ट करते है वो ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो भी वेहिकल यूज होते है उस वेहिकल का पूरा डिजाइज मेकैनिकल इंजिनियर्स बनाता है और एक एक बहुत बड़ा इंपॉर्टन रोल केरी करता है आगे कुछ एक्जाम्पल देने के बात आए तो हर हर फिल्ड में कोई भी मशीन या एक्जाम्पल बिना पावर के रन नहीं हो सकता है इसी के लिए बोला जाता है कि पावर भी बहुत बड़ा इंपॉर्टन एक्टर है डेदी लाइफ में इसी पावर को इंशूर करने के लिए में इंपॉर्टन रोल आता है इलेक्टिकल ज्योक्ते घ् alde करते हैंों फ्यूंचे करते हैं इसे है stitches लाइफ में बहुत साय इंगेरिंग अपी कैशें से बहुत सारे अलग अलब ऑप इंगिनुर आर फील्ट है अगर और सिंपल बैय मैं बोला जाए जिएग का आयसी ब्रांश है जो साइस का आप्useं को यूज करके human life को और comfortable बनाना के कोशिश करना इंजिनियरिंग का main purpose ही यह है कि human life के जो भी ने ने problems क्रेट हो रहे हैं उन problems का solution निकालना और उसके विहाब में better options क्रेट करना फिर बेरी थैंक यूज को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए शेयर करिए और बेल आइकॉन को आउन करना ना भूले ताकि हमारी वीडियो जल से जल आप तक पहुंच पाए फिर मिलते हैं हमारे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत